प्रिय विद्यार्थी जो भी छात्र 2024 में बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं और क्लास 10th के स्टूडेंट हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सबसे पहला पेपर जो उनका होने वाला हिंदी है। हिंदी में बहुत सारे बच्चों को डाउट रहता है और यूपी बोर्ड के जो छात्र हैं उनके लिए विशेष करके कि इसका नियम यूपी बोर्ड में अगर जो छात्र हिंदी में फेल हो जाता है, बाकी विषय में कितना भी लिखा है उसको फेल ही माना जाएगा। इस नाते हिंदी का दिक्कत हर बच्चों को रहता है, हिंदी में डर लगा रहता है, ठीक है। आज की इस वीडियो में हम उनको यही बताने वाले हैं कि जो जो हम बताते हैं अगर वो तैयार कर लेते हैं हंड्रेड परसेंट पूरी गारंटी वो पास भी हो जाएंगे और नाइन्टी प्लस नंबर लाएंगे भी, ठीक है। तो आपको केवल कुछ नहीं करना है, केवल मात्र और मात्र इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, ठीक है। हम इस वीडियो में हर एक टॉपिक को अच्छे से बताएंगे और समय भी बहुत कम है तो उतना ही बताएंगे जितना आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। और पेपर में उतना आएगा, ठीक है, पूरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ठीक है। तो लास्ट तक आपको केवल इस वीडियो को क्या करना, ध्यान से देखना है। चलिए हम थोड़ा सा हिंदी के बारे में कुछ बेसिक बात बता देते हैं, ठीक है। तो हिंदी का जो पेपर है बाईस फरवरी को होगा, ठीक है। कोई भी विषय जो होता है वह सौ नंबर का होता है, हर एक विषय छः विषय होता है और तीस नंबर आपके स्कूल से मिलता है प्रैक्टिकल वाला, और सत्तर नंबर का क्या होता है, बोर्ड की परीक्षा होती है, जिसमें बीस नंबर का आप क्या होगा, बहुविकल्पी हो गया, पचास नंबर का आपको लिख के जवाब देना रहता है, ठीक है। तो ये आप बेसिक इतना जानते हैं। अब देख लीजिए हिंदी में कौन कौन टॉपिक है जो बहुविकल्पी प्रश्न में आएगा, कौन कौन लिखने पे आएगा, ठीक है। हमने इसका वीडियो बनाया, आप चाहते हैं प्लेलिस्ट में जाके उसको देख सकते हैं पूरा अच्छे डिटेल से, ठीक है। यहाँ आप साठ में देख लीजिए, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले लीजिए, यानी कौन कौन क्वेश्चन बहुविकल्पी में क्या क्या आएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पे लिखने वाले में क्या आएगा, ठीक, इतना देख लें। अब हम एक एक के बारे में आपको अच्छे से डिस्कशन करके बताते हैं, तो चलिए ध्यान से इसको देखिएगा। सबसे पहला है, सबसे पहले क्या तैयार करना है, सबसे पहले आपको तैयार क्या करना है, तो सबसे पहले आपको तैयार करना है बहुविकल्पी प्रश्न। कौन प्रश्न? बहुविकल्पी प्रश्न। तो बहुविकल्पी प्रश्न भी गद्य गद्य से पाँच नंबर का आता है, पद से पाँच नंबर का और व्याकरण से दस नंबर का। तो पाँच पाँच दस दस बीस नंबर का हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले गद्य में आपको शुक्ल युग और शुक्लोत्तर युग का तैयार करना है, ठीक है। पद में रीतिकाल और आधुनिक काल, ठीक है, इनके प्रमुख कवि हैं, उनके प्रमुख रचनाओं के नाम, ठीक। इतना ही आपको केवल क्या करना है, तैयार करना है। और व्याकरण में आपको क्या तैयार करना है, रस तैयार करना है, अलंकार तैयार करना है, छंद तैयार करना है, उसका बस परिभाषा नहीं, बस उसका उदाहरण और उसका लक्षण, ठीक है। उसके बाद उपसर्ग, प्रत्यय, समास और उसके बाद यह आपको तैयार करना है, ठीक है। तो अगर आप इतना अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो बीस में बीस नंबर पूरा हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यही तैयार करना है, ठीक है, बहुविकल्पी प्रश्न। बहुविकल्पी प्रश्न के बाद अब आता है आपका मतलब जीवन परिचय, ठीक है, गद्य खंड में भी और पद्य खंड में। सबसे बच्चे को सबसे ज़्यादा डाउट आता है किसका जीवन परिचय याद करें, आएगा कि नहीं आएगा। तो देखिए गद्य खंड में आपको केवल कितने चैप्टर हैं, सात चैप्टर हैं, तो सात लेखक भी होंगे, तो सात लोगों का आपको तैयार करने में बहुत दिक्कत होगा। पेपर में क्या होता है, तीन लोग का, कोई तीन लोग का नाम देता है, जिसमें से आपको एक को लिखना रहता है, ठीक है। तो हम आपको बता रहे हैं केवल दो ही लोग का तैयार करके जाइए, ये हर साल पूछे ही जाते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का और जयशंकर प्रसाद। इन दोनों लोग का तैयार कर लीजिए, दोनों लोगों में से एक लोग पक्का आएँगे। कभी कभी तो ऐसा होता है दोनों लोग हर साथ ही आते हैं, ठीक है। तो केवल आपको इन्हीं का तैयार करना जीवन परिचय, जो कितने नंबर का आएगा, पाँच नंबर का आएगा, ठीक। अब इसके बाद आता है कि गद्यांश के लिए कौन सा चैप्टर तैयार करना है। तो सात चैप्टर है, सात चैप्टर में केवल आपको दो ही तैयार करना है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो मित्रता है और जयशंकर प्रसाद का जो है ममता है, ठीक है। इन्हीं को आपको तैयार करना है। इन्हीं दो चैप्टर को अगर तैयार करते हैं, आपका ये जो संदर्भ प्रसंग व्याख्या छः नंबर का आता है, छः नंबर पक्का छः में छः मिल जाएगा, ठीक है। तो केवल दो ही आप तैयार करिए, ज़्यादा ना तैयार कीजिए, ठीक है। ज़्यादा तैयार करेंगे कंफ्यूज हो जाएंगे और इन्हीं दो चैप्टर से हर साल मतलब पूछे जाते हैं, आप पुराने साल का पेपर उठा के दे सकते हैं, अंसाल भी देख सकते हैं, उसमें हर साल इन्हीं लोग का आता है, ठीक। अब उसके बाद आता है काव्यखंड। गद्य में सात चैप्टर था, लेकिन काव्य खंड में ज़्यादा चैप्टर, कितने चैप्टर हैं, तेरह चैप्टर। कितने चैप्टर हैं, तेरह चैप्टर। तो तेरह लोग का आप याद ही नहीं कर सकते हैं, इस नाते वही तैयार कीजिए जो पेपर में आता है। तो पेपर में हर साल किसका किसका आता है, किन लोग का जीवन परिचय, सूरदास, गोस्वामी तुलसीदास और महादेवी वर्मा, ठीक है। ये लोग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हर साल पेपर में आते ही हैं, ठीक है। तो इनको तैयार करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कम से कम आपको तीन लोग को तैयार करना है, यानी दो लोग का वहाँ से, तीन लोग का, यानी पाँच लोग का जीवन परिचय आपको तैयार करना है और, और पाँच नंबर आपको अच्छे से पूरा मिल जाएगा, ठीक है। हमने इन लोग के जीवन परिचय के बारे में भी वीडियो बना दिया है, आप जाके प्लेलिस्ट में उसको देख सकते हैं, ठीक है। सबके जीवन परिचय को कैसे लिखना है, जो 2024 का जो पेपर होगा, जीवन परिचय लिखने का तरीका भी बदल गया। अगर उस मॉडल में आप नहीं लिखेंगे तो आपका नंबर कट जाएगा, ठीक है। तो आप वीडियो के लास्ट में जाके उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। अब चलिए हम बताते हैं पद्यांश के लिए महत्वपूर्ण पाठ, ठीक है। तो तीन चैप्टर, तेरह चैप्टर हैं, तेरह में से केवल आपको तीन लोगों का जीवन परिचय तैयार कीजिए और तीन ही लोगों का क्या तैयार कीजिए, लेसन, ठीक है, जिससे आपको संदर्भ प्रसंग लिखने में आसानी हो। ज़्यादा लोग का तैयार करेंगे आप कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको याद भी नहीं होगा और पेपर में आप अच्छे से लिख नहीं पाएंगे, तो नंबर आपको पूरा नहीं मिलेगा। क्योंकि आपको इस वीडियो में देखने से ही फायदा होगा, आपको 90 प्लस नंबर लाना है तो लाना है। तो कौन कौन तैयार कीजिए, पद यानी सूरदास का, धनुष भंग तुलसीदास जी का है, भक्ति और नीति किसका है, बिहारी दास का, ठीक है। तो इन्हीं लोग का बस तैयार करना है और इनको अगर तैयार करते हैं तो पेपर में आप पेपर उठा के देख लीजिए, अगर आपको विश्वास नहीं हो, हर साल इन्हीं तीनों लोगों में से एक लोग का पक्का आता ही आता है। तो केवल तीन लोगों का जीवन परिचय, तीन लोग चैप्टर के बारे में आपको पढ़ना। अब आता है संस्कृत। संस्कृत भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो संस्कृत में, संस्कृत के भी चैप्टर ज़्यादा सात आठ चैप्टर हैं, तो कम से कम इसमें केवल चार चैप्टर तैयार कीजिए। वाराणसी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बाद है भारतीय संस्कृति, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि संस्कृत से मतलब क्वेश्चन ज़्यादा नंबर का आता है इस नाते प्रबुद्धो ग्रामीण और वीर वीण पूजते इसको भी तैयार करना इंपॉर्टेंट ही है, ठीक है। तो इसमें संदर्भ प्रसंग गद्य के लिए पद के लिए पाँच पाँच नंबर का आता है, दस नंबर, दो नंबर श्लोक लिखने के लिए आता है और दो नंबर का प्रश्न उत्तर आता है। पहले चार नंबर का आता था, अब कितने नंबर का आता है? केवल दो नंबर का। तो पाँच पाँच दस, दस दो बारह, बारह दो चौदह नंबर हो जाएगा, ठीक है। यानी चौदह नंबर का संस्कृत आएगा तो केवल कितना टॉपिक आपको तैयार करना, वाराणसी, भारतीय संस्कृत, प्रबुद्धो ग्रामीण, वीर वीण पूजते। अगर आप इसको तैयार कर लेते हैं तो आप इसका संदर्भ प्रसंग भी लिख पाएंगे अच्छे से, श्लोक भी लिख पाएंगे दो नंबर का जो हर साल फिक्स है, प्रश्न उत्तर भी यहीं से बनेगा, ठीक है। तो वाराणसी और भारतीय संस्कृत को तो आपको एकदम रट डालना है, ठीक है, इसको थोड़ा सा भी छोड़ना नहीं है। चलिए अब हम आपको बताते हैं अगला टॉपिक है खंडकाव्य। तो हर साल खंडकाव्य से भी एक क्वेश्चन आता है, लेकिन इसकी शर्त है हर बच्चों के लिए अलग रहता, हर जिले वार ये पढ़ाया जाता है। किसी जिले दूसरे जिले में कोई दूसरा टॉपिक है तो अगले जिले में कोई अगला टॉपिक है, ठीक है। तो जो बच्चे जिस जिले में आते हैं अपने टीचर, हिंदी वाले टीचर से पूछ सकते हैं कि हमारे मतलब ज़िले में कौन सा आएगा, हम कौन तैयार करें। बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा, जिनको अभी भी नहीं पता है उनको हम बता देते हैं। देख लीजिए मतलब किस ज़िले में कौन सा मतलब खंड का पढ़ाया जाता है, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आप ध्यान से देख लीजिए किस ज़िले में आप आते हैं। देखिए इस ज़िला का नाम है, कहाँ पे क्या पढ़ाया जाता है, अग्र पूजा, मुक्तिदूत, मेवाड़ मुकुट, जय सुभाष, जितने भी हैं, तुमुल, कर्ण, मातृभूमि के लिए कहाँ पर क्या पढ़ाया जाता है। जैसे हम लोग आते हैं गोरखपुर जिला से, तो गोरखपुर जिला में पढ़ाया जाता है मातृभूमि के लिए, ठीक है। तो यहाँ के बच्चे क्या तैयार करेंगे, चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में, ठीक है, उनके बारे में उनकी जीवनी है। चलिए ठीक है, अब हम आपको बताते हैं इसके आगे वाला। तो खंडकाव्य भी आपको बहुत आसान रहता है, उनका मतलब चरित्र चित्रण करना रहता है, तीन नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। कुछ ही टॉपिक आपको तैयार करना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आता है जो नया इस बार जुड़ा है 2024 के पेपर में पहली बार हुआ है, वह है पत्र लेखन। तो पत्र लेखन कितने नंबर का आएगा, चार नंबर का, ये पहली बार ऐसा हुआ है, ठीक है। तो पत्र लेखन आपको इस बार पहली बार आ रहा तो हो सकता है बहुत सिंपल दे, तो बिजली की समस्या पे तैयार कर लीजिए, गंदगी की समस्या पे, ठीक है, शुल्क मुक्ति के लिए अपने स्कूल के प्रधानाचार्य को पत्र लिखिए, चाहे हैं। तो ये चार नंबर का है, तो ये भी आप इसको तैयार कर लीजिए। बस केवल जितना हम बता रहे हैं इतना ही तैयार कर लेते हैं, आपको हिंदी में पूरा फुल नंबर मिलने वाला है, इतना ही टॉपिक है भी, ठीक है। अब आता है निबंध। तो निबंध पहले नौ नंबर का आता था, इस बार क्या हुआ है अब सात नंबर का आ रहा है, ठीक है। तो सात नंबर का निबंध आता है तो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और हिंदी के पेपर में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन नंबर का कोई अगर क्वेश्चन है तो निबंध ही है, ठीक है। सबसे ज़्यादा नंबर निबंध ही आता है, और निबंध कम से कम आपको पाँच तैयार करना। इसमें हमने आठ निबंध लिखा है, इसमें आप अपनी स्वेच्छा से जो चाहें, जो आपको अच्छा लगे, कोई पाँच निबंध तैयार कर लेंगे, आपके पेपर में आना ही आना है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। नहीं पाँच तैयार कर पाते तो कम से कम चार तो आपको तैयार करना पड़ेगा, उससे कम नहीं, तब नहीं आएगा, ठीक है। कम से कम पाँच आप इसको तैयार कर लीजिए। पर्यावरण प्रदूषण, विज्ञान के चमत्कार, स्वदेश प्रेम, भारत में आतंकवाद, मेरा प्रिय कवि, बेरोजगारी की समस्या, जनसंख्या वृद्धि, जीवन में अनुशासन का महत्व। इनमें से कोई एक आप इसको लेकर अच्छे से इसको तैयार कर लीजिए, ठीक है। अगर आप इतना जितना हमने बताया इसको पूरा तैयार कर लेते हैं तो आपको पेपर में कोई नब्बे परसेंट लाने से कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। तो इस नाते जितना हमने बताया है उसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। अब वीडियो नहीं समझ में आया तो फिर से दोबारा इसको देख लीजिए और इसके साथ भी आपको कुछ करना है उसको भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, दो वर्ष का पुराना पेपर, ठीक है, यानी तेईस वाला तो उसको देख लीजिए, उसको लगाने का आवश्यकता नहीं है। जो बाईस में है, 2022 का पेपर हुआ था और 2021 का जो पेपर हुआ, ठीक है, इन दोनों पेपर को अच्छे से पूरा लगा लीजिए, ठीक है। अच्छे जितना क्वेश्चन आए इसको लगा लेना है और कोई एक गाइड ले लीजिए, कोई भी गाइड, ठीक है, किसी भी प्रकाशन का, चाहे मतलब राजीव का ले लीजिए, ठीक, और चाहे अवतार ले लीजिए, और चाहे विद्या, ठीक है, कोई तीनों में से कोई एक गाइड आप ले सकते हैं, ठीक। तीनों गाइड अपने हिसाब से अच्छी हैं, ठीक है। तीनों में से कोई एक गाइड ले लीजिए, किसी को आप तैयार कीजिए अच्छे से। इसके अलावा आप अपना साठ नोट्स बनाइए, ठीक है, साठ नोट बनाइए, ठीक है। साठ नोट्स बनाए रहेंगे तो पेपर के समय तैयार करने में आपको क्या रहेगा, बहुत ही आसानी रहेगा। तो साठ नोट्स बनाना है, ठीक, ये कर लिए। उसके बाद आप जो क्वेश्चन तैयार करते हैं उसको लिखने का भी अभ्यास कीजिए। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, केवल क्वेश्चन को मतलब याद कर लेते हैं, लिखते नहीं हैं। तो अगर आप लिखेंगे नहीं तो पेपर में जाकर अच्छे से लिख नहीं पाएंगे और आप लिखने का अभ्यास नहीं रहेगा तो आपका टाइम वहाँ पे क्या हो सकता है, कम पड़ सकता है, ठीक है। और पेपर में समय कितना होता है, तीन घंटा पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट पेपर को पढ़ने के लिए, तीन घंटा लिखने के लिए, ठीक है। तो अच्छे से इस बात को आपको ध्यान देना है। जो क्वेश्चन आपको याद हो जाता है उसको लिखने का भी अभ्यास कीजिए, ठीक है। जब तक आप लिखेंगे नहीं तब तक पेपर में आप अच्छा कुछ कर नहीं पाएंगे, ठीक है। तो जितना हमने बताया इसको अच्छे से तैयार कीजिए, लिखने का अभ्यास कीजिए और पेपर में जाके 90 प्लस नंबर यानी 90 प्लस नंबर आपको लाने का प्रयास करना है, ठीक है। कोशिश करना पक्का आएगा जितना हमने बताया इसको आप अगर आप करते हैं तो। तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। धन्यवाद।